और कोश्ट जो है दोस्तों अभी आ रही है अपनी 85 पॉइंट चोईस अपना 85 रुपय में बड्स तयार हो रहा है दोस्तों अलो दोस्तों नमस्कार और फिर से स्वागत है हमारे खुशी पॉल्ट्री विलोक्स में दोस्तों आज हमारे बड्स जो है complete हो चुके है 28 दिन के और आज 29 दन सवेरे जो है हम आपको body weight करने जा रहे हैं दोस्तों आज हम इसकी FCR भी निकालेंगे और इनका body weight कितना आ रहा है तीन जगे हम body weight करेंगे दोस्तों पहले जब हम body weight करते थे जैसे 7 दिन पर किया था 14 पर किया था तो 21 पर किया था तो हम क्या है एक अफसार किसी दोस्तों अब हरेंगे और इक भी मींदो भी करेंगे दोस्तों में थीं दॉस्तों अफन सभी में mois पांच-बाइट करेंगे दोस्तों पहले जो है यह बेघ में दस बेघ कि भीडाल के बोडिवेट करेंगे तो दोस्तों फिलीज आप मेरी वीडियो में भने रहें मैं आपको बोडिवेट भी धिकांगा अपना 28 दिन का कितना बोडिवेट आया और FCR अपनी कितनी आ रही है और अपना बेज जो है अभी फिलाल की कंडिशन में कैसा चल रहा है वो मैं आपको पूरा बता हूँ किलिरली आप प्लीज हमारी वीडियो में बने रहे हैं तो यह देखिए दोस्तों हमारे बड़ से हैं और लेका जा यह एक मुर्गा है अब इ पिल्गा देखिए दोस्तों चार मुर्गी हैं ऑर एक मुर्गा है अब इसका देखते हैं अपन बोडी वेट किया रहा है यह देखिए दोस्तों जीरो प्लाल सिक्ट भूटकर पर दो अ-पर बड़िगे सब्सक्राइन अ-बसारत करते हैं इस हैं आपकाई है कि उसक्ताए किलो 825 ग्राम हुआ दोस्तों इसका अब अपन जो है उस वाले शेड में चलके और करते हैं यह अब दोस्तों बड़े वाले शेड के वर्स दिखा रहे हैं आपको एक बोडिवेट जो हम यहां पर करेंगे यह देगे दोस्तों हमारे बड़्स जो है अभी इस कंडिशन में है यह 28 दिन के वर्स है दोस्तों देखिए अब इसमें जो हम बोड़ी वेट करके दिखाते हैं पकट चार मुर्गे डाले इसमें दोस्तों हमने तीन मुर्गें डाली है और दो मुर्गे डाले हैं जीरो कर इसको है हाँ लगा अ करें अ है कर दो कर दो दो कि आठ किलो 165 गरंब दोस्तों इसका खाले कर तो डोनों मिला के कितना बोड़ी वेट आया मैं आपको विताता हूँ कि एक चुल में एक बड़ी वेट का बोडिवेट कितना आया है फिर उसके बाद में इसकी FCR भी निकाल का आपको बताते हैं और कोष्ट भी क्या आ रही है वो भी आपको बता दें दोस्तों फिलीज आप वीडियो में बना तो दोस्तों फाइनली जो एपन ने बोडिवेट निकाल लिया है अपना पंदरा सु कंडिशन में बहुत बड़िया रिजल्ट जा रहा है दोस्तों अगर यही बोडिवेट अगर गेन करता रहा तो अपना 35-36 दिन में यह जो है 2100 ग्राम बोडिवेट हम लाके दिखाएंगे आपको दोस्तों आपको हमने पहले ही बताया था कि हम जो है ठाइस दिन का बोडि इनका मतलब कि 1600 ग्राम यह आया है अपना और अपने बड़्स ने जो है 172 मतलब कि एक सो बहतर कटे खाएं एक बेग अपना 60 kg आता है तो अपना टोटल फीड जो है 10-320 किलो अपना फीड टोटल खा चुका है दोस्तों अपने 4400 बड़्स आये थे उसमें 187 आज तक की मो पॉडल्टी होगी तो 423 बड़्स बचें अब 423 बड़्स को अपन जो है 1559 में से इस इकल टू करेंगे तो यह अपना टोटल जो बड़्स का बोड़ीवेट आ रहा 6,736 kg अपना बोड़ीवेट आ रहा भी दोस्तों तो इस फीड के अंदर जो है अपन जो है बोड़ीव पर और दोस्तों आज की कंडिशन में तो यह अपने बोड़ीवेट किया था दोस्तों एक का आया था 7 kg 825 ग्राम एक का आया था 8 kg 165 ग्राम टोटल यह हुआ था इसमें 10 का भाग दिया था तो 1599 ग्राम अपना बोड़ीवेट आया था तो इस परकार दोस्तों यह पूरी और 22 के बीच में हम बोड़ीवेट लाक के बताएंगे आपको और लास्ट में जो है लिप्टिंग हो जाएगी अपनी 37-38 दिन पर तो उस पे अपना क्या एवरेज आ रहा है लिप्टिंग की भी आपको वीडियो बना के डालेंगे और अपना पेमेंट के आ रहा है उसकी खेसी लखी वीडियो को लाइक करें और आगे सागे सेर करें दोस्तों हमारे चैनल पर अगर आप नए हैं तो प्लीज हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब कर लीजिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद जैश्रीराम झालेंगे जैश्रीराम